पहले हम इसको डिफाइन करेंगे, इसकी डेफिनेशन देखेंगे, इसका कॉन्सेप्ट समझेंगे, ताकि आपको ये पूरा स्कूल ऑफ थॉट जो है, एक बहुत लेंथी स्कूल ऑफ थॉट नहीं है, शॉर्ट सा स्कूल ऑफ थॉट है, एक दिन में हो जाता है ये। तो इसकी डेफिनेशन, इसका कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए अगर आप थॉट को समझना चाहते हैं। तो देखते हैं जी, Gestalt psychology is a school of thought in psychology that emphasizes the study of perception and how we organize and make sense of the world around us. हम किस तरह, ये बेसिकली perception और ऑर्गेनाइजेशन की ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है कि हम किस तरह से अपने आसपास, अपनी इर्द गिर्द को या अपने सराउंडिंग को परसीव कर रहे होते हैं, समझ रहे होते हैं। ठीक है, अगर ये कहा जाए कि आपको perception, जो Gestalt Psychology perception है, बेसिकली perception की स्टडी है, तो भी गलत नहीं है, होल की बात की जाए तो भी गलत नहीं है। The word Gestalt comes from the German word for shape and form. ये German वर्ड है, याद रखिएगा, इस तरह से भी पूछा जा सकता है, बहुत दफा टेस्ट में ये पूछा गया है कि जो साइकोलॉजी है किस लैंग्वेज का, किस लैंग्वेज से लिया गया है। ठीक है, and the Gestalt approach emphasizes the importance of considering the whole of an whole की बात करता है, experience or perception rather than breaking down into individual parts. Individual parts में डिवाइड करने की बजाय ये बात करता है होल की। ठीक है, for example imagine looking at the picture of a tree. अगर tree को हम देखें या tree, एक्चुअल tree को देखें या उसकी पिक्चर को देखें, तो हम ये ऐसा नहीं कर रहे होते कि हम उसकी जो लीव्स हैं उनको लहदा देख रहे हैं, उसकी जो शाखें हैं उसको लहदा देख रहे हैं, ब्रांचेस मतलब लहदा देख रहे हैं, उसका जो तना है उसकी बॉडी है उसको लहदा देख रहे हैं, ऐसा नहीं होता। हम उसको कलेक्टिवली एक होल बना के समझ रहे होते हैं कि ये tree है। ठीक है, हम उसका कलर लहदा से नहीं देख रहे होते, उसमें लाइन या shape वगैरह लहदा से नहीं देख रहे होते। तो ये बेसिकली है कि एज अ होल। इसी तरह से अगर हम एक बाईसाइकिल की एग्जांपल ले लें, बाईसाइकिल या साइकिल, उसको देखें तो हम अलग अलग टायर उसका अलहदा, उसका सीट उसकी अलहदा, उसका हैंडल अलहदा, ठीक है, उसके पैडल अलहदा, ऐसे नहीं देख रहे होते, हम उसको एज अ होल देख रहे होते हैं। नो डाउट के वो तमाम चीजें अलग अलग अपनी जगह पे इंपॉर्टेंट है, उनकी अपनी अपनी जगह पे अलग अलग प्रॉपर्टीज हैं, लेकिन वो कहते हैं कि जब वो एक मिलके, अब वो लहदा लहदा कहते हैं कि वो अलग अलग उनकी जो प्रॉपर्टीज अलग है, डेफिनेशन अलग है, उनका काम अलग है, लेकिन जब ये सारी चीजें मिल जाएंगी तो एक कंप्लीट बाईसाइकिल निकल के आपके सामने आ जाएगी। कुछ और एग्जांपल्स मैंने यहाँ लिखी हैं विजुअल perception के हवाले से, विजुअल perception कैसे होती है, उसके साथ प्रॉब्लम सॉल्विंग में इसको कैसे यूज करते हैं, लर्निंग में कैसे यूज करते हैं, तो देख लेते हैं। When we look at visual scene we perceive it as a whole. जब हम कोई चीज देखते हैं तो उसको एज अ होल देखते हैं, rather than a collection of individual parts, उसको parts में देखने की बजाय, जैसे मैंने ऊपर भी बात की है। For example we might perceive a face as a unified object. जब हम किसी के फेस को देख रहे होते हैं तो उसको एक यूनिटी के तौर पर देख रहे होते हैं, कंप्लीट देख रहे होते हैं, rather than as a collection of individual features.
डिफरेंट फीचर्स को देखने की बजाय, जैसे कि माउथ, आईज, नोज वगैरह, हमारे ईयर हो गए, इसके साथ आईब्रोज हो गई, ठीक है, ये तमाम चीजें, हमारे लिप्स हो गए, हमारी चीक्स हो गए, अलहदा अलहदा नहीं देख रहे होते, बल्कि हम इसको एज अ होल देख रहे होते हैं। इसी तरह प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर भी वो कहते हैं कि हम चीजों को कैसे देख रहे होते हैं, यहाँ से पढ़ लेना आपने, मैंने एग्जाम्पल दे दी है इसके साथ। उसके साथ उसके साथ लर्निंग के अंदर कैसे हो रहा होता है, लर्निंग के अंदर भी चीजों को डिफरेंट तरीके से देखा जा रहा होता है। Learning involves the reorganization of perception into meaningful patterns. जैसे कि अगर हमने कोई लेटर देखना है या वर्ड पढ़ना है, जैसे अब यहाँ पर एग्जाम्पल लिखा हुआ है, एग्जाम्पल लिखा हुआ है, ठीक है। अब वो कहता है सब ये जो अलग अलग इसके डिफरेंट स्पेलिंग्स हैं, ये अलग अलग तो हैं एंटिटीज, लेकिन जब हम इनको इकट्ठा करेंगे तो हमें एक मीनिंग मिलता है, ठीक है। इकट्ठा करेंगे एज अ होल देखेंगे, इसके साथ एक खास तरतीब में देखेंगे तो हमें एक मीनिंग मिलेगा, ठीक है। तो ये इस तरह से लर्निंग के अंदर। उसके बाद principles of Gestalt psychology, different ideas होते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं, या आप कह सकते हैं मेजर कॉन्सेप्ट्स कौन कौन से होते हैं इसके अंदर। The whole is greater than the sum of its parts, ये Gestalt Psychology का मेन पॉइंट है इसका कि whole is the greater than the sum of its parts. Parts की बजाय वो जो होल होता है ना, वो कहते हैं कि वो ग्रेटर होता है। ये एक मीनिंग के तौर पर लिया गया है, आप इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि जो पार्ट्स हैं ना, वो जब हम उनको किसी भी चीज के पार्ट्स को देख रहे होते हैं तो वो हमें कुछ और बता रही होती है, लेकिन जब हम उस तमाम पार्ट्स को इकट्ठा करके एज अ होल देख रहे होते हैं तो वो हमें कुछ और दे रही होती है, ठीक है, कुछ और हमें मिल रहा होता है उसका। Perception is an active constructive process that involves organizing sensory information into meaningful patterns of and forms. ये perception वो कहते हैं कि एक्टिव प्रोसेस है, कंस्ट्रक्टिव प्रोसेस है, जिसमें हम चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं और हमें मीनिंगफुल पैटर्न्स और फॉर्म्स मिल रही होती है। बेसिकली ये आ, आ, हमारा जो Gestalt Psychology उसके ये जो मेन पॉइंट्स है उसकी बात हो रही है। ये perception is influenced by contextual factor, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि किसी जो पर, जब perception की बात आती है तो उसमें कॉन्टेक्स्ट बड़ा ही इंपॉर्टेंट होता है। किस कॉन्टेक्स्ट में, किस सिचुएशन में, किस टाइम पर आप चीजों को देख रहे हैं, किस तरह से देख रहे हैं, वो बड़ा डिपेंड कर रहा होता है, ठीक है। Such as past experiences and expectations, past experience को, एक्सपेक्टेशंस को, ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, ठीक है, आपके साथ कुछ ऐसा होगा जिसमें आपका लॉस हो गया। अब एक ये एक इस तरह से हुआ कि एक लॉस आपका ऐसा हुआ, सिंपल से एक मिसाल दे रहा हूँ कॉन्टेक्स्ट की, कि एक लॉस आपका ऐसा हुआ कि किसी के किसी ने आपके साथ ज्यादती की है, यानी कि किसी ने आपके साथ दो नंबरी की, आपका लॉस हो गया, आपको दुख हुआ है। लेकिन एक लॉस ऐसा हुआ है कि आपने किसी की हेल्प की है, आपने हेल्प की है, उस हेल्प की वजह से आपको थोड़ा सा लॉस हो गया, तो उस लॉस को आप खुशी से बर्दाश्त करते हो, जो किसी ने आपको धोखा दिया दो, उस लॉस को आप किसी और तरह से देख रहे होते हो। तो वो कहता है कि कॉन्टेक्स्ट भी इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है perception के अंदर। अच्छा, perception is subject to certain organizing principle such as proximity, similarity और continuity. Perception के अंदर आप कहते हैं आपको डिफरेंट प्रिंसिपल्स मिलेंगे जिस जिनको इस्तेमाल करते हुए हम चीजों को परसीव कर रहे होते हैं।
अच्छा, Gestalt Psychology ये होल की बात करता है, इसके अंदर जो मेजर पॉइंट हमने ऊपर डिस्कस कर लिया कि the whole is greater than the sum of its parts की बात करता है, ठीक है। अब देखते हैं Gestalt रिवॉल्ट। Gestalt रिवॉल्ट में क्या है कि किस, कैसे जो है बेसिकली Gestalt Psychology सामने आई, कि क्यों सामने आई, किसके मुकाबले में आई। बेसिकली जब स्ट्रक्चरलिज्म बन रहा था, स्ट्रक्चरलिज्म डेवलप हो रहा, तो उस वक्त Gestalt Psychology वाले भी सामने आए। स्ट्रक्चरलिज्म क्या कहता है कि माइंड को डिवाइड करना आपने क्या डिफरेंट पार्ट्स में, डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो आप उसको अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन उसके बाद फिर वुल्फगैंग कोहलर जो फाउंडर हैं, मतलब कि वन ऑफ द फाउंडर्स हैं, इसके साथ साथ दूसरे हमारे सामने आए, उन्होंने बोला कि नहीं भाई जी, अब हमारा जो माइंड होता है वो चीज़ों को एज अ होल परसीव करता है, तो एज अ होल ही देखना हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है बजाय इसके कि हम उसको पार्ट्स में डिवाइड करें, ठीक है। To understand the Gestalt protest, let us recall what psychology was like in 1920. Wundtian behaviorism was uh, beginning its attack on Wundt and Titchener and functionalism. अब हमारी थोड़ी सी हिस्ट्री हमें बता रहा है कि कैसे चीजें उस वक्त हो रही थी। अच्छा, animal research from Thorndike and Pavlov laboratories was, ये हिस्ट्री की बात हो रहा है, इसको आपने पढ़ लेना। Difference between, difference between Gestalt psychology and behaviorism were soon evident. Gestalt psychologist accepted the value of consciousness. Gestalt psychology वालों ने uh, क्या किया, कॉन्शियसनेस को उन्होंने माना, बट वो क्रिटिसाइज कर रहे थे कि इसको आप एलिमेंट्स में डिवाइड करो, जैसे कि मैंने ऊपर में बा, ऊपर बात करती है कि ये एलिमेंट्स में डिवाइड करने के खिलाफ थे। Gestalt psychologist refer to the Wundt's approach as brick and mortar psychology, implying the elements were held together by the mortar of the association process. वो बात करता है कि मतलब कि एक आ, आ, आप इस तरह से समझ ले, वो इसको मिसाल दे रहा है कि इमारत की जो एक ईंटों से बनी होती है कि किस तरह से उसको इकट्ठा किए करके जोड़ा जाता है, ठीक है। अच्छा, they argue that when we look out a window we really see trees and sky, not individual sensory elements. अब उसके मुकाबले में क्या दलील दे रहे हैं ये जो Gestalt वाले हैं, वो कहते हैं कि जब हम खिड़की से बाहर देखते हैं, विंडो से बाहर देखते हैं, तो हम आसमान को देखते हैं, ट्री को देखते हैं, हम इंडिविजुअली नहीं, इंडिविजुअल पार्ट्स को नहीं देख रहे होते, इंडिविजुअल एलिमेंट्स को नहीं देख रहे होते, यानी कि ब्राइटनेस एंड ह्यू वगैरह को नहीं देख रहे होते, बल्कि हम उसको एज अ क्या कर रहे होते हैं, एज अ होल डिटेक्ट कर रहे होते हैं, एज अ होल परसीव कर रहे होते हैं। अच्छा, further the Gestalt psychologist maintain that when sensory elements are combined, जब कंबाइन किया जाता है, the elements from form a new pattern of or configuration. जब हम वो कहते हैं कि एलिमेंट्स को कंबाइन करते हैं तो एक नई फॉर्म निकल के हमारे सामने आती है। जब वो कहता है कि अलग अलग देखेंगे तो उनके अलग अलग मीनिंग आपको मिलेंगे, ठीक है, अलग अलग चीजें मिलेंगी, अलग अलग प्रॉपर्टीज मिलेंगी, लेकिन जब आप उसको इकट्ठा करके देखते हैं तो वो एक नई चीज निकल के सामने आती है। मोटी सी मिसाल, बेशुमार मिसालें, लेकिन मोटी सी मिसाल मैं आपको चाय की दे देता हूँ कि चाय के अंदर।
हम दूध भी डालते हैं, पानी भी डालते हैं, उसके साथ साथ हम चीनी डाल रहे होते हैं, पत्ती डाल रहे होते हैं, इलायची डाल रहे होते हैं, ठीक है, समटाइम कुछ लोग नमक भी डालना उसमें पसंद करते हैं। तो वो तमाम जो फैक्टर्स हैं, एलिमेंट्स हैं, अलग अलग उनकी अपनी वैल्यू प्रॉपर्टीज होंगी अलग अलग, लेकिन जब वो कहते हैं कि आप उनको मिला देंगे ना सारी चीजों को तो आपके पास एक नई चीज निकल के सामने आएगी। तो वो कहता है कि आप उसको पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो आपको तो वो जो चीज बेसिकली अगर आप उसको पार्ट्स में देखेंगे तो आपको वो चीज नहीं मिलेगी जो एज अ होल आपको मिल रही है। तो वो कहता है कि हम जब भी चीजों को परसीव करते हैं, नेचुरल लॉ है, यूनिवर्सल लॉ कि हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो माइंड है, वो परसीव कर रहा होता है एज अ होल चीजों को, ठीक है, पहले एज अ होल परसीव करता है, ठीक है, पहले एज अ होल परसीव करता है और कहता है कि ये हमारे लिए बेनिफिशियल है कि हम चीजों को एज अ होल देखें, एज अ होल समझें। उसके बाद अगर आपने पार्ट्स की तरफ जाना है तो वो एक अलग चीज है, ठीक है। तो पहले वो कहता है एज अ होल ही हम समझेंगे तो हमारे पास जो रिजल्ट्स हैं बेटर आएंगे। If you assemble a group of individual music notes, for example a melody, अब अब यहाँ पर बात कर रहा है कि डिफरेंट अगर आप टोन्स को इकट्ठा करें तो आपके पास एक नई चीज निकल के सामने आती है, ठीक है। The popular way to state this notion is that whole is different from the sum of its parts, कि जो होल होता है वो डिफरेंट होता है इसके पार्ट से। जी हुमा, आपका कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज हम आगे बढ़ते हैं।
No sir.
ओके, अब देखते हैं किन लोगों ने कंट्रीब्यूशन की है इसके अंदर, कौन कौन से कंट्रीब्यूटर्स हैं जो Gestalt Psychology या Gestalt school of thought के हैं। सबसे पहले हमारे पास है वुल्फगैंग कोहलर। वुल्फगैंग कोहलर कौन है? Was a German German psychologist, ठीक है, बॉर्न इन रिवेल के अंदर पैदा हुए थे ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी एटीन एटी सेवन। अच्छा, Kohler taught at the University of Frankfurt, यहाँ पर इन्होंने पढ़ा, and among his many accomplishments was his work published in the the mentality of apes. इन्होंने एक बुक लिखी थी बेसिकली वुल्फगैंग कोहलर ने एप्स या आप कह सकते हैं मंकीज पे या बंदरों पे आपने की थी, इसने रिसर्च की थी, काम किया था, द मेंटालिटी ऑफ एप्स। ये बेसिकली बंदरों की ही एक नस्ल है, ये इसने पब्लिश की थी 1917 के अंदर। In 1909 Kohler earned his PhD, 1909 के अंदर इसने पीएचडी की थी and worked at the Psychological Institute in Frankfurt am Main where he was introduced to Max Wertheimer and Kurt Koffka. वहां पर ही कर्ट कोफ्का और वैक्स मैक्स वर्दाइमर, together these three men would lay the foundation of, वहां पर तीनों ने मिलकर काम किया और फिर बुनियाद रखी Gestalt Psychology की, ठीक है, 1909 के अंदर। In 1921 became the director of Psychological Institute of Professor and Professor of Philosophy at the University of Berlin. 1921 के अंदर ये डायरेक्टर बना साइकोलॉजिकल इंस्टीट्यूट का और प्रोफेसर बना फिलोसफी का बर्लिन यूनिवर्सिटी के अंदर। अब इसने एक और बहुत जबरदस्त जो आप कह सकते हैं कि डिस्कवरी की थी या एक्सपेरिमेंट किया है इनसाइट लर्निंग का। इनसाइट लर्निंग क्या होती है? Insight learning theory is proposed by Wolfgang Kohler. Insight learning is the sudden understanding of the relation between a problem and a solution. अचानक से वो कहता है, बेसिकली इनसाइट लर्निंग क्या है कि जब आपको कोई प्रॉब्लम आती है या आप कोई डिफिकल्टी फेस कर रहे होते हैं तो उस वक्त उसके सोल्यूशन के बारे में अगर आप सोचते रहेंगे सोचते रहेंगे, अचानक आपके सामने निकल के सोल्यूशन आ जाएगा। ऐसा हमारे साथ अक्सर होता है कि हम, हमें जब कोई प्रॉब्लम आ रही होती है तो वो उसका सोल्यूशन को समझ नहीं आ रहा होता है, लेकिन अगर हम उस पर जहन खपाते रहें खपाते रहें तो अचानक निकल के सोल्यूशन सामने आ जाता है। इसको बोलते हैं इनसाइट लर्निंग। ये इन्होंने साबित किया था। आ, कहते थे कि जो जानवर है ना, एनिमल्स हैं, वो ट्रायल एंड एरर की लर्निंग से या कंडीशनिंग से सीखते हैं, लेकिन इसने प्रूव किया था एक एक्सपेरिमेंट करके ए, एक बंदर के साथ जो कि एप ऐप के साथ जो कि बंदर की एक नस्ल है, इसने ना ये एक्सपेरिमेंट मैंने यहाँ पर लिखा भी है। उसने एक पिंजरे के अंदर बंद कर दिया उसको और बाहर रख दिए अकेले। पिंजरे के अंदर दो तीन कुछ स्टिक्स भी रख दी। पहले तो उस बंदर ने क्या किया, उसने हाथ बढ़ा के उसको उठाने की कोशिश की बनाना केलों को, केले रखे थे उसने पिंजरे के बाहर, तो वो नहीं पहुंच सका ना उस तक। तो फिर इसी तरह कोशिश करते करते उसके अचानक जहन में आया कि उसने देखा अपने आसपास का उसने जायजा लिया, ठीक है, उसने देखा कि यहाँ पर स्टिक्स पड़ी हैं, तो फिर अचानक उसके जहन में ख्याल आया कि यार मैं स्टिक से उठा सकता, अगर मैं अपने हाथ के साथ स्टिक भी अगर जोड़ लूं, स्टिक से बढ़ा के उसको उठा लूं तो उठा सकता हूं। तो फिर उसने क्या किया था, स्टिक उठाई और उठाने के बाद उसको यूज किया और वो केले उठा लिए। अच्छा, दो स्टिक्स थी उसके पास, एक स्टिक उसके छोटी थी, एक स्टिक से उठाने की कोशिश की उसने नहीं उठा सका, लेकिन बाद में फिर उसके जहन में आया कि इसको जोड़ा भी जा सकता, फिर उसने स्टिक जोड़ी और केलों को उठा लिया। तो ये इसका इनसाइट लर्निंग एक्सपेरिमेंट था। उसके बाद हमारे पास है कर्ट कोफ्का। इन 19 जो दूसरे कंट्रीब्यूटर है 1910 Kurt Koffka worked alongside Max Wertheimer, इसके साथ इसने काम किया वर्दाइमर के साथ। अच्छा, एंड वोल्फगैंग कोहलर दोनों के साथ साइकोलॉजिकल इंस्टीट्यूट इन फ्रैंकफर्ट, जैसे ऊपर भी हमने जिक्र कर लिया, तीनों ने इकट्ठा काम किया और दिया ये वाला school of thought. They focus their research on sensory information, memory and अच्छा सेंसरी इंफॉर्मेशन और मेमोरी पर इसका काम था। And later became the founding fathers of the Gestalt psychology. और एक फादर्स में से एक फादर, यानी कि फाउंडर्स में से एक फाउंडर ये है कर्ट कोफ्का। उसके बाद है मैक्स वर्दाइमर, बहुत इंपॉर्टेंट काम है इसका भी। Was one of the founding figures of the school of thought, uh, thought known as Gestalt psychology. The Gestalt approach focused on looking at things as whole. Whole की बात करता है, इसने whole की बात की थी, suggesting that the whole was more than simply uh, Simply the sum of its part, वही बात करता है। This could be contrasted with the structuralist school of thought, structuralism के अगेंस्ट है ये, ठीक है। Wertheimer's work and observation contributed to Gestalt approach as well as to other areas such as experimental psychology and the study of sensation and perception. उसने Gestalt psychology के साथ साथ दूसरे कुछ एरियाज में भी अपना रोल प्ले किया, इसके जो काम था, जैसा कि एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी और सेंसेशन की और perception की स्टडी की बात होती है। इसका जो आ, काम है जिसकी वजह से ये जाना जाता है वो ये तीन चीजें हैं, Gestalt psychology, principle of perception organization and five phenomena. ये तीन चीजें Gestalt Psychology के फाउंडर है। उसके बाद प्रिंसिपल भी इसने दिए थे, फाइव फिनोमेना भी इसने ही दिया था। ये फाइव फिनोमेना अक्सर पूछ लिया जाता है, उन्नीस सौ बारह के अंदर ये इसने दिया था। The illusion that two stationary flashing lights are moving from one place to another place. Five phenomena basically क्या होता है, आपने अक्सर देखा होगा कि जब हमारे घरों में शादी होती है तो हम क्या करते हैं, लाइटिंग लगवाते हैं ना। लाइटें आजकल तो बड़ी डिफरेंट तरह की लाइटें आ गई हैं, ठीक है। तो ये फाइव फिनोमेना क्या था कि हमने देखा, हम हम देखते हैं कि बाज़ दफ़ा जो लाइटिंग वो करवाते हैं हम, उसमें से कुछ लाइटें ऐसी होती हैं जो चल रही होती हैं, यानी कि एक बंद होती दूसरी जलती है, एक बंद होती दूसरी जलती है। इस तरह हमें लग रहा है कि वो एक लाइन में चल रही हैं, यानी कि उस कोने से शुरू होती हैं दूसरे कोने में जाके बंद होती, दूसरे कोने तक जाती हैं। तो वो बेसिकली वो कहता है कि जो हमें एक कंटिन्यू कंटिन्यूस नजर आ रहा है ना, या Continuity नजर आ रही है, ये बेसिकली Continuity नहीं है, ठीक है। ये ऐसा हो रहा होता है कि एक जल रही है दूसरी बुझ रही है, एक जल रही है दूसरी बुझ रही है। अब वो यहाँ पर ये फाइव फिनोमेना क्या था कि वो कहता है कि हमें लग रहा होता है, ये इल्यूजन हो रहा होता है कि जो स्टेशनरी फ्लैशिंग लाइट्स हैं वो मूव कर रही हैं, एक जल रही है एक बुझ रही है, ठीक है, वो मूव नहीं कर रही, एक जलती है दूसरी बुझ जाती है, एक बुझती है दूसरी जल जाती है, इस तरह से होता है। तो हमें लग रहा होता है कि वो मूव कर रही है, ठीक है, हमें लग रहा होता है मूव कर रही है। ये फाइव फिनोमेना ने दिया था। तो ये थोड़ा सा और मैंने लिखा है वैक्स मैक्स वर्दाइमर के बारे में। फिनो फिनोमिनोलॉजी की बात करें तो फिनोमिनोलॉजी क्या होता है, an approach to knowledge based on an unbiased description of immediate experience as it occurs, not analyzed or reduced to elements. Phenomenology basically क्या होता है, वो नॉलेज होता है जो हम बयान कर रहे होते हैं अनबायस्डली। अनबायस्ड का मतलब होता है कि जैसा हमारे साथ एक्सपीरियंस हुआ हम वैसे ही बयान करें, उसमें कोई रद्दोबदल ना करें, उसको ना पार्ट्स में डिवाइड करें। अच्छा, उसके बाद Gestalt principles की बात कर रहे हैं, कुछ प्रिंसिपल्स दिए थे इन्होंने 1923 के अंदर एक पब्लिश पेपर पब्लिश किया था, ठीक है। He asserted that we perceive objects in same way we perceive uh, apparent uh, motion as unified wholes. ये कहता है कि हम हर चीज़ को उसी तरह से परसीव कर रहे हैं कि जैसे हम uh, चीज़ को, मतलब कि मोशंस को फीड uh, या परसीव कर रहे होते हैं। These Gestalt principles are essentially rules by which we organize. ये जो प्रिंसिपल्स हैं ना, ये डिफरेंट बेसिकली रूल्स हैं कि हम चीजों को कैसे परसीव कर रहे होते हैं, डिफरेंट चीजों को लेके या डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट को लेके, वो ऊपर जो कॉन्टेक्स्ट की बात की थी, या डिफरेंट सिचुएशंस को या डिफरेंट एक्सपीरियंसेस को लेके हम चीजों को कैसे परसीव कर रहे होते हैं, ये बेसिकली वही कुछ रूल्स हैं जो ये प्रिंसिपल्स हैं। One underlying premise is that perceptual organization occurs instantly whenever we sense various shapes or patterns. जब हम डिफरेंट पैटर्न्स और shapes को देख रहे होते हैं, the discrete parts of the perceptual field connect, uniting to form structures distinct from their background. यानी कि बैकग्राउंड जो uh, क्या उसको बोलते हैं, फिगर बैकग्राउंड की बात आती है, वो वाली बात हो रही है। ये perceptual organization is spontaneous and inevitable whenever we look or listen. जो ऑर्गेनाइजेशन होती है ना, वो कहते हैं ये स्पॉन्टेनियस होती है, यानी कि फौरन होती है जब हम uh, किसी भी चीज को देख रहे होते हैं या सुन रहे होते हैं। Typically we do not have to learn to form patterns. हमें ये जो पैटर्न्स बनाने होते हैं ना, ये सीखने नहीं पड़ते, ठीक है, ये सीखना नहीं पड़ता कि हमने कैसे पैटर्न बनाना है, कैसे इसको देखना है या कैसे परसीव करना है। एज द एसोसिएशनिस्ट क्लेम, जैसे एसोसिएशन वाले कहते हैं, although some high level perception such as labeling objects by name does depend on learning. कहता है कि ये जो form बनाने होते हैं या पैटर्न बनाने होते हैं या परसीव करना होता है, ये हमें सीखना नहीं पड़ता। लेकिन अगर वो कहते हैं कि हाई लेवल फंक्शन जो कि किसी चीज को लेबल देना है, नाम देना है, उसके लिए लर्निंग जरूरी होती है। ये जो हम चीजों को परसीव करते हैं या पैटर्न बनाते हैं, इसके लिए लर्निंग की कोई जरूरत नहीं होती। According to Gestalt theory, the brain is dynamic system in which all elements active at a given time interact, given time interact. मतलब तमाम जो एक सिस्टम ये जो है एलिमेंट्स हैं इसके एक्टिव होते हैं और इंटरेक्ट कर रहे होते हैं। The visual area of the brain does not respond separately to the individual elements. The visual input, कहते हैं कि जो विजुअल एरिया होता है या वो एरिया जो विजुअल विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो ऐसा नहीं होता कि अलग-अलग एलिमेंट्स को देख रहा होता, वो एक ही टाइम पे एक्टिव होता है, एक ही टाइम पे वो परफॉर्म कर रहा होता है। ये नहीं होता कि वो सेपरेटली रिस्पॉन्स कर रहा हो। Connecting these elements by some mechanical process of association, uh, rather the elements that are similar to close together tend to combine and elements that are dissimilar, uh, are further apart tend not to combine. Uh, इसमें इस तरह से बेसिकली ये ना, uh, यहाँ पर आपको डिफरेंट हमारे पास जो प्रिंसिपल है ना, उनका ये खुलासा बताया गया, आपको ये समझ रहे समरी बताई गई है। और कहता है कि जो एक जैसे एलिमेंट्स होंगे हम उनको इकट्ठा कर देते हैं, जो एक जैसे एलिमेंट्स हमारे सामने मौजूद नहीं होते, एक जैसे नहीं होते, उनको हम इकट्ठा नहीं करते, कंबाइन नहीं करते।
अब हम यहाँ पर कुछ प्रिंसिपल्स हैं उनको देख लेते हैं, अलग अलग करके लिखे हुए हैं विद एग्जांपल्स विद पिक्चर्स, इनको देख लेते हैं। Proximity है हमारे पास सबसे पहला principle. Parts that are close together in time or space appear to belong together and tend to be perceived together. वह कहता कि parts that are close together, वो कुछ किसी चीज के पार्ट्स या कुछ चीजें जो एक दूसरे के साथ पड़ी होंगी, हम क्या करते हैं उनको इकट्ठा परसीव कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर ये आपको लेफ्ट साइड पे एक ट्रायंगल बनी नजर आ रही है ना, ये इकट्ठा है तो हमने इसकी एक सिमेट्री बना ली, ठीक है, इसको एक ट्रायंगल परसीव कर लिया। जो राइट साइड पे आपको देखे दूर दूर चीजें पड़ी नजर आती हैं, दूर दूर पड़े हुए हैं, जो डिफरेंट डॉट्स हैं जो, ठीक है, इनको हम इकट्ठा परसीव नहीं कर सकते, इकट्ठा परसीव नहीं करेंगे, ये नेचुरल है, ठीक है। तो ये बता रहा है कि proximity क्या होता है, जो करीब चीजें मौजूद होती हैं उन, उनको हम इकट्ठा इकट्ठा एक form बना के परसीव कर लेते हैं। उसके बाद है continuity. There is a tendency in our perception to follow a direction to connect the elements in a way, uh, way that makes them seem continuous or flowing in a particular direction. इसमें हम क्या होता है, डिफरेंट जो चीजें मौजूद होती हैं, अगर एक खास मिट्टी में पड़ी हो तो हम उसको कंटिन्यूसली form या form बना लेते हैं, या हम कहते हैं कि ये continuity हो इसमें नजर आ रही है, ठीक है। अब हम आपको नजर आ रहा होगा कि यहाँ से हमें लग रहा है कि ऐसे एक लाइन आ रही है और यहाँ से हमें लग रहा है कि ऐसे एक लाइन जा रही है, ठीक है, ऐसे ये मतलब कि हमें लग रहा है कि दो चीजों ने आप दो लाइनों ने क्रॉस किया हुआ है, ठीक है। तो ये इस तरह से वो कहता है हम इसको परसीव करें, हालांकि ये है तो डॉट्स ही ना, है तो जस्ट डॉट ही, लेकिन हम इसको दो लाइनें परसीव कर रहे हैं जिन्होंने एक दूसरे को क्रॉस किया हुआ है, इसको बोलते हैं continuity. अच्छा, उसके बाद है जी Similarity. उसके बाद हमारे पास है similarity. Similar parts tend to be seen together as forming a group. एक जैसी चीजों को वो कहता है हम एक ग्रुप मान लेते हैं, जैसे ये सर्कल है इसको हम एक ग्रुप मान रहे हैं, जो ट्राइंगल दरमियान में उनको एक ग्रुप मान रहे हैं, ठीक है। The circle, the in, in figure the circles and the dots each appear to belong together. हम मतलब वो वही वाली बात, circles को एक जैसा और ट्राइंगल्स को एक जैसा। उसके बाद है closure, ये भी एक इंटरेस्टिंग हमारे पास है। Closure क्या है जी? Closure principle या closure property. There is a tendency in our perception to complete incomplete figures to fill in gaps. हम डिफरेंट फिगर्स को कंप्लीट करके देख रहे होते हैं अगर उनमें गैप हो। अब यहाँ पर आपको नजर आ रहा है एक तो ट्राइंगल है जो लाइनों के वाली है, ठीक है, हम इसको परसीव कर रहे हैं पूरी ट्राइंगल। अब यहाँ पर मिसिंग है इसके पार्ट्स, और एक उसके ऊपर जो हमें नजर आ रही है एक और ट्राइंगल उल्टी पड़ी हुई है, ठीक है। तो हम इसको खुद ही जो इसके पार्ट्स मिसिंग है, हम हमारी जो perception की एबिलिटी है खुद ही उसको कंप्लीट करके क्या कर रही है, परसीव कर रही है एज अ ट्राइंगल। ये इसको बोलते हैं closure.
अच्छा, उसके बाद है हमारे पास सिंपली, सिंप्लिसिटी। सिंप्लिसिटी ये इसको, it is also called pregnancy, इसको प्रेगनेंस भी कहते हैं, प्रेगनेंस के लॉ को सिंप्लिसिटी भी कहते हैं, इसके साथ साथ लॉ ऑफ गुड फिगर भी कहते हैं। तो तीन नाम है इसके, तो इसको आपने जहन में रखना है, ये आपको कंफ्यूज कर सकता है। Law of Prägnanz is referred to as a law of a good figure or the law of simplicity. This law holds that when we, you are presented with a set of ambiguous or complex objects, your brain will make them appear as a simple as possible. जब आपको डिफरेंट एम्बिगुअस या अजीब सी या ऐसी चीजें दी जाती हैं जो आपको फिलहाल समझ नहीं आ रही या फर्स्ट टाइम आपको समझ नहीं आती फर्स्ट इंप्रेशन में, तो आपको फिर आपका जो ब्रेन कर, क्या करता है उसकी एक उसको सिंपल कर लेता है, उसको उसकी सिमेट्री डिजाइन कर लेता है, उस सिमेट्री को डिजाइन करके उसको समझ लेता है। मिसाल के तौर पर अब ये आपको अगर इस तरह से लेफ्ट साइड पे जो डायग्राम दी गई है इसमें इस तरह से आपको दी गई है, तो हमारा ब्रेन क्या है इसको परसीव करेगा कि ऊपर एक सर्कल है, ये नीचे सॉरी ऊपर एक ट्राइंगल है, दरमियान में एक सर्कल है और पीछे क्या है एक स्क्वायर है हमारे पास, ठीक है। तो इस तरह सिमेट्री बना के हमारा ब्रेन उसको परसीव कर रहा होता है। इसको law of Prägnanz, law of simplicity या लॉ ऑफ गुड फिगर भी कहते हैं। अच्छा, उसके बाद है फिगर ग्राउंड। ये भी इंटरेस्टिंग लॉ है, अक्सर पूछा जाता है। We tend to organize perceptions into the object being looked at, figure and the background against which it appears the ground. यानी कि जब हम हमारे पास यहाँ पर ये देखिए लेफ्ट साइड पे एक पिक्चर है ना, अब एक हमें एक सुराही सी नजर आ रही है, लेकिन अगर हम सुराही को छोड़ के इसकी साइडों पे देखें तो हमें पीछे एक ग्राउंड नजर आता है, दो फेस नजर आ रहे हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं फिगर ग्राउंड, कि हम फिगर को और ग्राउंड दोनों चीजों को हम परसीव कर रहे होते हैं। अब लेफ्ट साइड राइट साइड पे आ जाएं तो यहाँ पर आप पहले दो फेस देख रहे हैं, अगर आप इन फेस को मिस कर दें तो आपको पीछे क्या नजर आ रहा होगा, एक सुराही सी, ठीक है। अब देखते हैं ये किस तरह से इसने बोला है। The figure seem to be more substantial and to stand out from its ground. In figure the figure and the ground are reversible. You may see two faces or you may see a vase. वो कहते हैं या तो आप एक सुराही देखेंगे या फिर आप दो फेसेस को देखेंगे, ठीक है। Depending on how your perception is organized, ये उस चीज पर डिपेंड करता है कि आपकी perception किस तरह से आपने चीजों को ऑर्गेनाइज किया है। पहले आपने फिगर को देखा है या पहले ग्राउंड को देखा है। These organizing principles do not depend on higher mental processes or past experiences, but are present in the stimuli themselves. वो कहता है कि ये जो हमने ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल्स देखे हैं, ये ना तो हायर मेंटल ऑर्डर प्रोसेस है हमारे, ना हमारी लर्निंग है, ना हमारे एक्सपीरियंसेस हैं, लेकिन ये उसी स्टिमुलस पर डिपेंड कर रहे होते हैं जो हमारे पास मौजूद होता है। अब यहाँ पर इसको थोड़ा सा और सिंपल करता हूँ। लेफ्ट साइड पे अगर आपके पास जो फिगर है, यहाँ पर आपने पहले एक वेज को देखा है, एक सुराही को देखा है, ठीक है, लेकिन राइट साइड पे आपने पहले क्या देखा है, पहले दो फेजेस को ऑब्जर्व किया है, परसीव किया है। तो वो कहता है कि ये हमारे पास एक्सपीरियंस नहीं होता, ये हमारे पास जो स्टिमुलस दिया होता है ना उसी पर डिपेंड कर रहा था कि हम पहले किसको परसीव कर रहे हैं।
Wertheimer call them peripheral factors, इसको पेरिफेरल फैक्टर बोला है वर्दाइमर ने, but he also organize that recognize that central factors within the organism influence perception. Central जो फैक्टर्स होते हैं वो परसी-, uh, इसको इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं। For example we know that the higher mental process of familiarity and attitude can affect perception. हाँ, इसमें, अ, आप वो कहता है कि हमारे जो फैक्टर्स हैं वो क्या कर रहे होते हैं, वो इसको इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर हमारी फैमिलियरिटी, हम अगर फेमिलियर हैं, मिसाल के तौर पर अगर हम, अ, हमने वेज देखी हुई है तो हम सबसे पहले वेज को ही, अ, परसीव करेंगे, ठीक है। अगर हमने वेज या सुराही को नहीं देखा हो तो हम पहले फेस को देखें, फेस को परसीव करेंगे। और अच्छा, in general how psychologists focus more on the peripheral factors of, uh, perceptual organization rather than on the effects of learning or experience. वो कहता है experience और learning के बजाय जो psychologist हैं वो peripheral factors को ही, uh, importance देखते हैं या उन्हीं को ही फोकस करते हैं। ये नीचे, uh, एक डायग्राम की सूरत में भी मैंने दे दिए हैं आपको, तो इसको भी आप देख सकते हैं, डिफरेंट लॉज को दे दिया है। अब हमारे पास है इसकी एप्लीकेशन की बात करते हैं, Gestalt therapy. ये बेसिकली अब हम Gestalt therapy की बात करते हैं, जब आपसे नॉर्मल साइकोलॉजी या क्लिनिकल में पूछा जाता है तो ये Gestalt therapy की बात की जाती है, ठीक है। डिफरेंट जगहों पर इसका इस्तेमाल होता है, linguistic, design, architecture, visual communication वगैरह में भी। तो ये जो Gestalt therapy थी क्लिनिकल में वो दी थी, ये दी थी नाइनटीन फोर्टीज़ के अंदर। फ्रेडरिक, इसको अच्छा इसको फ्रिट्स भी कहते हैं, फ्रेडरिक भी कहते हैं, और लॉरा पर्ल ने दी थी नाइनटीन फोर्टीज़ के अंदर। It focus on the phenomenological method awareness, जो हमने ऊपर भी पढ़ा है, वहाँ पर बात होती है हेयर एंड नाउ की, प्रेजेंट सिचुएशन की या करंट एक्सपीरियंस की बात होती है, ठीक है। That distinguishes perceptions, feelings and actions from their को जो इन चीजों को क्या करती है, इन को लैदा करती है फीलिंग और एक्शन से। It believes that explanations and interpretations are less reliable than the concrete. वो कहता है कि हमारी एक्सप्लेनेशन होती है वो रिलायबल नहीं होती है, बल्कि हमारा जो उस वक्त का एक्सपीरियंस होता है वो ज़्यादा रिलायबल होता है। It is a therapy rooted in dialogue. Basically ये डायलॉग ही होता है इसके अंदर, in which patients and therapist discuss differences in perspectives, जिसके अंदर जो पेशेंट और क्लाइंट हो, सॉरी थेरेपिस्ट होता है, वो अपने अपने पर्सपेक्टिव्स की बात करते हैं, पर्सपेक्टिव्स को डिस्कस करते हैं, डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स को डिस्कस करते हैं।
उसके बाद डिज़ाइन के अंदर चूँकि perception है तो perception ही है बेसिकली Gestalt Psychology सारी, तो perception होगी, समझना होगा, होल देखना होगा, ऑब्जर्वेशन की बात होगी, तो जाहिर सी बात है वो डिज़ाइन भी तो इसके अंदर फिर डिज़ाइन के अंदर भी ये यूज़ होती है, ठीक है। तो इन्होंने, इन लोगों ने बात की थी, इसको आपने पढ़ लेना है। सिंपल सी चीज़ें हैं, ये बेसिकली यूज़ की बात कर रहा है। उसके बाद प्रोडक्ट डेवलपमेंट, जब भी कोई कंपनी लॉन्च करेगी प्रोडक्ट या करनी होगी तो वो देखेगी कि हमने चीज़ों को कैसे डिज़ाइन करना है, किस तरह से ये परसीव की जाती हैं, किस तरह से रिकग्नाइज की जाती हैं, या किस तरह से चीज़ों को समझा जाता है, उसी हिसाब से प्रोडक्ट डिज़ाइन की जाती है। इसके साथ साथ एजुकेशन और लर्निंग के अंदर भी इसका यूज़ होता है कि किस से आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं या किस तरह से चीज़ें सिखा सकते हो, तो इसमें लर्निंग, एजुकेशन और लर्निंग के अंदर भी इसको अप्लाई किया जा सकता है। In education Gestalt theory was applied as a reaction to behaviorism. Behaviorism के रिएक्शन में इसको दिया गया था, which reduced experiences to simple stimulus response relation, जो कि स्टिमुलस रिस्पांस की बात करता है। Gestalt वालों ने क्या बोला था? Suggested that students should perceive the whole of जैसे मैंने बात की है Gestalt Psychology होल की बात करती है, तो वो कहते हैं स्टूडेंट्स को पहले आप होल के बारे में बता दें, ठीक है, होल के बारे में ओवरऑल चीजें बता दें, उसके बाद वो खुद ही अपने हिसाब से उसका सोल्यूशन निकालना शुरू कर देंगे, उसको डिजाइन करना शुरू कर देंगे, उसको समझना शुरू कर देंगे। ये एजुकेशनल लर्निंग में समझा। मार्केटिंग की बात है कि मार्केट में कैसे कोई perception और ऑब्जर्वेशन की बात है, मार्केटिंग में भी इसका बहुत ज्यादा तो इसको देखना है। अब हमारे पास है, इसको आप समझ ले, आप ये समझ सकते हैं कि इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक्स डिस्कस होते हैं Gestalt Psychology के अंदर। तो सबसे पहले एम्फेसिस ऑन perception की बात की, होलिस्टिक अप्रोच यानी कि होल की बात की जाती है, figure and ground रिलेशनशिप की बात जो अभी हमने देखी है, लॉ ऑफ ग्रुपिंग की बात की जाती है कि कैसे हम चीज़ों को ग्रुप बना के देख रहे होते हैं। उसके बाद इंसाइट की बात की जाती है, इंसाइट थ्योरी भी हमने देख ली है कि कैसे हम हमारे माइंड में जो अचानक से सोल्यूशन आ जाता है। अच्छा, उसके बाद field theory, Gestaltists were interested in how individuals interact with their environment, के कैसे इंटरेक्ट कर रहे होते हैं, and they proposed a field theory that emphasized the importance of the environment in shaping behavior, जिसमें यहाँ पर एनवायरनमेंट की बात हो रही है, कैसे इंटरेक्ट करता है, एक्सपीरियंस की बात होती है, तो उन्होंने एक थ्योरी दी जिसको फील्ड थ्योरी का नाम दिया गया, जो कि इम्पोर्टेंस की बात करता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिहेवियर को shape करने में, इससे हमारा बिहेवियर shape हो रहा होता है इन्वायरमेंट से इंटरेक्ट करने में। तो ये था जी Gestalt school of thought, ये कंप्लीट हो गया है। शॉर्ट सा school of thought है, वैसे भी हमने इसको शॉर्टली ही देखना था क्योंकि हमारा एग्जाम है और सॉरी हमारा जो कोर्स है बहुत शॉर्ट सा है। तो आई होप को आई होप कि आपको समझ आई होगी और रिकॉर्डिंग आपको शेयर कर दी जाएगी। अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो फिर आप रिकॉर्डिंग सुनने के बाद, पढ़ने के बाद भी पूछ सकते हैं, नो इशू। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ लें।
जी पहले बुशरा आप बोलें, पूछें।
अस्सलाम वालेकुम सर।
जी वालेकुम सलाम।
सर मैंने लेट ज्वाइन किया है इसलिए फ़िलहाल तो कोई क्वेश्चन नहीं है। रिकॉर्डिंग सुनूंगी उसके बाद जो होगा फिर मैं आपसे पूछूंगी।
चलें ठीक है जी। हुमा, हुमा गुल,
जी सर।
कोई क्वेश्चन है आपका?
No sir.
चलें ठीक है, चलें ठीक है, फिर अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो मैं ग्रुप में इसकी रिकॉर्डिंग शेयर कर दूंगा, तो आप वहां पर सुन लीजिएगा। Thank you so much.
Ji sir, thank you sir.